Coming like a Hellcat.
सरकान पार्टी में एस्ट्रोनॉट का गेटअप लेकर आता है, जिसे देखकर सब इमोशनल हो जाते हैं और किराज भी उसे देखकर कहती है कि डैड, फिर सरकान उसे बर्थडे विश करता है और किराज उसके बाद वहाँ से चली जाती है। और ये देखकर सरकान उसके पीछे जाता है और एडा भी सरकान को ऐसे देखकर बहुत खुश हो जाती है और उसके बाद वो भी किराज के पीछे चली जाती है। सरकान किराज से पूछता है कि क्या हुआ, फिर किराज उसको थैंक्स बोलती है। ये सुनकर सरकान उससे पूछता है कि किस बात के लिए। किराज बताती है कि मैंने गॉड से प्रे की थी कि मेरे डैड बिल्कुल सरकान बोलत जैसे होने चाहिए। ये सुनकर सरकान उससे पूछता है लेकिन तुम क्यों चाहती थी कि मेरे जैसा आदमी तुम्हारा डैड हो? किराज बताती है क्योंकि तुम्हारे पास बहुत सारे हॉर्सेज हैं इसीलिए। और वहीं दूसरी तरफ मिस्टर कमाल भी बर्थडे पार्टी में आते हैं और मिसेस आइडन उनसे कहती हैं कि तुम बिल्कुल सही टाइम पर आए हो और पूछती हैं कि हम कस्टडी केस के लिए कब फाइल कर सकते हैं। मिस्टर कमाल उन्हें बताते हैं कि ये केस तुम नहीं बस सरकान ही फाइल कर सकता है। और फिर बाद में एडा और सरकान दोनों एक साथ मिलकर किराज के साथ केक कट करते हैं और उसके बाद एडा उससे पूछती है कि तुमने केक कट करने से पहले क्या विश की, तो किराज उसे बताती है कि मैंने सरकान बोलत को अपनी विश में मांगा है। और फिर बाद में किराज सरकान और एडा के साथ घर आती है और एडा से पूछती है कि मॉम आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि सरकान बोलत ही मेरे डैड हैं। ये सुनकर सरकान उसे इस बात का जवाब देता है और कहता है क्योंकि तुमने मुझे आज तक कभी नहीं देखा था और ये हमारे पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी थी एक दूसरे को जानने के लिए बिना किसी रिश्ते के। और फिर किराज सरकान को अपना रूम दिखाने लेकर जाती है और वहाँ उसे अपनी सारी चीज़ें दिखाती है और उससे पूछती है कि आप सुबह मुझे उठा दोगे? सरकान कहता है हाँ। और फिर बाहर आकर एडा से कहता है कि मैं आज यहीं रुक जाता हूँ क्योंकि मुझे सुबह किराज को उठाना है। लेकिन एडा उसे वहाँ रुकने के लिए मना कर देती है और कहती है कि तुम यहाँ नहीं होटल चले जाओ। और फिर होटल आने के बाद मिसेस आइडन सरकान के पास आती हैं और उससे कहती हैं कि अब हमें किराज की कस्टडी अपने पास ले लेनी चाहिए। ये सुनकर सरकान उनसे कहता है कि आप किराज को एडा से दूर करने की बात कर रही हो। मिसेस आइडन कहती हैं नहीं, हम ज्वाइंट कस्टडी के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन सरकान उन्हें मना करके कहता है कि मैं एडा के साथ ऐसा नहीं कर सकता। फिर मिसेस आइडन उससे कहती हैं कि चलो छोड़ो कस्टडी ना सही, लेकिन हम किराज के नाम के आगे तुम्हारा नेम और सरनेम भी तो लगा सकते हैं ना। सरकान कहता है लेकिन पहले इसके लिए हमें एडा से पूछना होगा। मिसेस आइडन उसे बताती हैं कि मैंने एडा से बात कर ली थी और उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसने कहा था अगर सरकान बोलेगा तो मैं करने के लिए तैयार हूँ। और फिर सरकान से कुछ डॉक्यूमेंट साइन करा लेती हैं और ये पेपर लेकर मिस्टर कमाल के पास जाती हैं और उनसे भी कहती हैं कि सब डॉक्यूमेंट्स तैयार है, अब हम केस फाइल कर सकते हैं। मिस्टर कमाल उनसे पूछते हैं क्या इन सब के लिए सरकान तैयार है? मिसेस आइडन उनसे झूठ बोल देती है और कहती हैं हाँ, वो किराज के लिए कुछ भी करने को तैयार है।
और रात को सरकान भी किरास के लिए उसका बर्थडे गिफ्ट तैयार कर रहा होता है और वहीं दूसरी तरफ एडा भी सरकान की जैकेट लेकर उसको याद करने लगती है और सरकान भी किरास को उठाने के लिए आता है, लेकिन एडा उसे गलती से चोर समझकर उसके ऊपर पानी डाल देती है। और फिर दोनों शावर लेकर आते हैं, लेकिन सरकान के कपड़े भीगने की वजह से एडा उसे वही जैकेट दे देती है, जिसे देखकर सरकान कहता है, ये तो मेरी है और तुमने इतने साल तक इसे संभाल कर रखा। एडा कहती है, नहीं, ये गलती से मेरे सामान में मिक्स होकर आ गई थी। लेकिन तभी अचानक से मेलो वहाँ आ जाती है और उन दोनों को उसी हालत में देख लेती है, मगर एडा उससे कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है जैसा तुम सोच रही हो। और सुबह किरास के उठने के बाद सरकान उसे वही घर देता है जो उसने उसके लिए बनाया होता है, जिसे देखकर किरास कहती है तो बिल्कुल वैसा ही है जैसा मैंने ड्रॉ किया था, और पूछती है क्या ये उड़ भी सकता है, और फिर सरकान उसे उड़ाकर दिखाता है। और यह देखकर किरास खुश होकर सरकान को हक कर लेती है और कहती है कि ये मेरा अभी तक का सबसे अच्छा बर्थडे गिफ्ट है। और बाद में सरकान एडा से पूछता है क्या मैं आज का दिन किरास के साथ अकेले स्पेंड कर सकता हूँ। एडा कहती है ठीक है, अगर इससे किरास खुश हो जाएगी तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और उन दोनों के वहाँ से जाने के बाद आंटी एडा से कहती हैं कि अब जब किरास यहाँ नहीं है तो हमें लॉयर से मिलने जाना चाहिए, क्योंकि आइडन अब शांत नहीं बैठेगी, वो कस्टडी के लिए ज़रूर अप्लाई करेगी, इसलिए हमें भी पहले से रेडी रहना चाहिए। लेकिन एडा उनकी बात नहीं सुनती और वहाँ से चली जाती है। फिर आंटी मेलो के साथ लॉयर के पास जाती हैं, जहाँ लॉयर उन्हें बताती है कि जब मॉम डैड के साथ बच्चे नहीं रहते तो बच्चे की कस्टडी मॉम को ही मिलती है। लेकिन कुछ केसेस में ऐसा नहीं होता, जैसा कि आपने बताया मिस एडा ने बच्चे के फादर से उसके बारे में छुपा के रखा आज तक। मिस्टर कमाल भी मिसेस एडन से कहते हैं कि हमारा सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड है कि एडा ने किरास के बारे में सरकान से छुपा के रखा था। लॉयर भी आंटी से कहती है लेकिन हम ये प्रूव कर सकते हैं कि एडा ने अपने कुछ रीजंस की वजह से सरकान से ये बात छुपाई थी। फिर मेलोन से पूछती है और वो क्या है, लॉयर बताती है कि जैसे कि बच्चे का फादर नहीं चाहता था कि वो बच्चा इस दुनिया में आए या उसको एक्सेप्ट करने से उसने मना कर दिया था, बस यही सब। मिस्टर कमाल भी कहते हैं कि हमें ये सब प्रूफ करना होगा कि एडा एक अच्छी मॉम नहीं है और अगर हमें केस जीतना है तो हमें ये सब करना होगा और एडा के खिलाफ प्रूफ भी जमा करने होंगे। बाद में एडा भी मेलो के साथ पार्क जाती है और सरकान को किरास के साथ देखती है। मिसेस आइडन भी मिस डेनिस के पास जाकर कहती हैं कि हमें किरास की कस्टडी के लिए एडा के अगेंस्ट प्रूफ चाहिए और इसीलिए मिस डेनिस भी एडा के खिलाफ बातें बोलने लगती हैं, जिसको सेफी वीडियो में रिकॉर्ड कर लेता है। और वहीं दूसरी तरफ सरकान किरास को अपने घर लेकर आता है और वहाँ किरास एक रूम में लॉक लगा हुआ देखकर पूछती है कि इसमें क्या है, लेकिन सरकान उसे वहाँ जाने के लिए मना कर देता है और कहता है कि इसमें मेरा कुछ पर्सनल सामान है। और एडा भी सरकान को कॉल करके पूछती है कि तुम कहाँ हो और किरास कैसी है, वो ठीक है या नहीं। सरकान उससे कहता है कि वो बिल्कुल ठीक है और हम लोग मेरे घर पर हैं। और बाद में सरकान अपनी फ्रेंड हुलिया से किरास के बारे में डिस्कस करने लगता है और एडा भी उसके घर आ जाती है और सरकान को उस लड़की से बात करता हुआ देखती है। फिर सरकान एडा को हुलिया से इंट्रोड्यूस कराता है और एडा हुलिया को लेकर जेलस होने लगती है। ये देखकर सरकान उसे बताता है कि हुलिया मेरी फ्रेंड होने के साथ साथ बहुत अच्छी टीचर भी है और ये सुनकर एडा खुश हो जाती है और सरकान से कहती है कि तुमने हमारी बेटी के लिए इतना सोचा, और फिर जाकर हुलिया से बात करने लगती है।
जहाँ हुलिया एडा से कहती है कि मेरी एक एडवाइस है, आप तीनों एक साथ रहने लग जाओ क्योंकि इससे बच्चे के ऊपर बहुत फ़र्क पड़ता है। और एडा उससे कहती है कि ये इम्पॉसिबल है। और वहीं दूसरी तरफ मेलो और आंटी भी एर्दम से बात करके सरकान के खिलाफ प्रूफ जमा करने लगती हैं। और बाद में सरकान और एडा एंगिन और पेरल के साथ लंच पर जाते हैं, जहां किराज सरकान के घर रहने के लिए एडा से जिद करने लगती है और कहती है कि जान भी तो अपने मॉम डैड के साथ रहता है ना, तो मैं क्यों नहीं रह सकती। और पूछती है कि आप दोनों एक दूसरे से प्यार नहीं करते और सरकान बोलत मुझे फिर छोड़ देगा क्या। और फिर सरकान उससे कहता है कि मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा। और एडा से कहता है चलो कोई नहीं, आज के लिए हम एक साथ रुक जाते हैं और तुम अपने डिज़ाइंस बना लेना और मैं किराज का ध्यान रख लूँगा। एडा कहती है ठीक है, मैं आंटी को बता देती हूँ वरना वो परेशान हो जाएंगी। और फिर सरकान के घर आकर किराज एडा से कहती है कि मैं बहुत खुश हूँ, लेकिन मैं ये जानने के लिए बहुत क्यूरियस हूँ कि सरकान के सीक्रेट रूम में क्या है, क्योंकि उन्होंने वहाँ जाने के लिए मना किया है और बोला है कि वहाँ कोई नहीं जा सकता। और किराज के सोने के बाद एडा सरकान के उसी रूम का लॉक खोलकर अंदर जाती है और वहाँ की सब चीज़ें देखकर खुश हो जाती है, क्योंकि उस रूम में हर जगह उनकी हर एक चीज़ होती है और उनके पिक्स, गिफ्ट्स, मेमोरी सब कुछ। कि तभी सरकान वहाँ आ जाता है और एडा को बताता है कि तुमसे जुड़ी हर चीज़ को मैंने बहुत संभाल कर रखा है। ये सुनकर एडा स्माइल करने लगती है। और फिर एडा सरकान से पूछती है कि इन बॉक्सेस में क्या है। ये सुनकर सरकान उसे बताता है कि ये उन सभी बर्थडे के गिफ्ट्स हैं जो तुम मेरे साथ नहीं थी, और पूछता है क्या तुम इन्हें देखना चाहोगी। एडा कहती है हाँ। तो सरकान कहता है कि तुम मुझे बस पाँच मिनट दो। और फिर उसके बाद सरकान एडा को बर्थडे विश करता है और वो दोनों उन गिफ्ट्स को देखने लगते हैं, जिसमें dresses, flip flop, novel, handkerchief और पेंडेंट होता है। ये सब देखकर एडा खुश होकर सरकान को थैंक यू बोलती है। और फिर काम करते करते वो दोनों वहीं सो जाते हैं और सुबह किराज वहाँ आकर उन्हें उठाती है। बाद में मिसेस आइडन कस्टडी केस के बारे में फ़ोन पर बात कर रही होती है, जिसे एडा सुन लेती है और उन पर गुस्सा करते हुए कहती है कि कैसा केस, क्या आप मेरी बेटी को मुझसे छीनना चाहती हो। और उन दोनों का ये शोर सुनकर सरकान वहाँ आ जाता है और पूछता है कि क्या हुआ। एडा पूछती है क्या तुम कस्टडी केस के लिए फाइल कर रहे हो, किराज को मुझसे छीनना चाहते हो। सरकान कहता है नहीं, तुम गलत समझ रही हो, ऐसा कुछ नहीं और कोई केस नहीं होगा। फिर एडा सरकान पर गुस्सा करने लगती है और कहती है कि मैं ही पागल हूँ जो तुम्हारे पर भरोसा कर लेती हूँ, और ये बोलकर वहाँ से जाने लगती है। लेकिन सरकान उसे रोकता है और कहता है कि ऐसा कुछ नहीं होगा और मैं बस किराज को खुश देखना चाहता हूँ, दैट्स ऑल। और घर आकर एडा ये सारी बातें अपनी आंटी और मेलो को बताती है। आंटी उससे कहती है कि तुम दोबारा सरकान से धोखा खाओगी, क्योंकि तुम्हें क्या लगता है आइडन इतनी आसानी से मान जाएगी, क्योंकि वो हर कोशिश करेगी किराज की कस्टडी लेने की। बाद में किराज और एडा बुराक के साथ फिशिंग करने जाते हैं और बुराक को एडा और किराज के साथ देखकर सरकान जेलस होने लगता है और फिर वहां आकर उन दोनों के साथ फिशिंग करने लगता है।
और फिर बाद में उन दोनों को घर लेकर आता है, जहाँ किराज सरकान को स्टोरी सुनाने के लिए बोलती है और वो उसे स्टोरी सुनाता है और स्टोरी सुनने के बाद किराज वहीं सो जाती है। फिर सरकान एडा से कहता है कि मैं बहुत साल बाद इतना खुश हुआ हूँ आज। एडा कहती है, मैं भी तुम दोनों को एक साथ देखकर बहुत खुश हूँ और मुझे लगता है कि हम दोनों किराज को एक साथ बड़ा कर सकते हैं बिना एक दूसरे की लाइफ में इंटरफेयर करे। और जब तुम चाहो किराज से मिलने आ सकते हो और मैं तुम दोनों को डिस्टर्ब नहीं करूँगी। सरकान भी कहता है कि किराज का जब दिल करेगा वो मुझसे मिलने आ सकती है और मैं चाहे तो मेरे पास भी रुक सकती है। और मैं अपनी मॉम से भी कस्टडी केस के बारे में बात कर लूँगा। एडा कहती है हाँ मैं भी आंटी को समझा दूँगी क्योंकि वो बहुत गुस्से में है। और कहती है कि मुझे समझ आता है कि मेरी आंटी तुमसे क्यों गुस्सा है, लेकिन तुम्हारी मॉम को मुझसे क्या प्रॉब्लम है? सरकान बताता है क्योंकि उन्हें लगता है तुम मुझे छोड़कर चली गई थी, क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, इसलिए मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता। और चलो एक काम करते हैं कि तुम मेरी मॉम को समझाना और मैं तुम्हारी आंटी को समझा दूंगा। और अगले दिन दोनों ऐसा ही करते हैं। एडा मिसेस आइडन से बात करती है और सरकान मिस आइफर से, और दोनों उन्हें समझाते हैं कि हमें आपस की लड़ाई ख़त्म करनी होगी किरास के लिए। लेकिन तभी मिस्टर कमाल वहां आते हुए कहते हैं कि अब हम केस फाइल कर सकते हैं, और ये एडा सुन लेती है और वो फाइल देखने लगती है और सरकान भी मिस आइफर की टेबल पर रखे हुए डॉक्यूमेंट्स देखने लगता है। और एडा गुस्से में सरकान के पास आती है और कहती है ये सब क्या चल रहा है मेरे पीठ के पीछे। और फिर दोनों उन फाइल्स में लिखी हुई एक दूसरे की बुराइयां पढ़कर लड़ने लगते हैं और दोनों फिर एक दूसरे को चैलेंज करते हैं कस्टडी केस के लिए। और फिर कोर्ट जाते हैं जहां जज उन दोनों को एक साथ एक ही घर में रहने के लिए बोलते हैं किरास के साथ। ये सुनकर मिसेस आइडन और मिस आइफर दोनों शॉक हो जाती हैं और बाकी सभी लोग हंसने लगते हैं।